नमस्कार, अब स्वागत है आप सभी का चाणक्य कोचिंग क्लासेस BAHRAICH में। आज मैं आप लोगों के बीच में एक न्यूज़ लेके आया हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हैं तो उस संबंध में कि जैसे ऊपर आप देख रहे हैं थंबनेल में दिख रहा है आपको कि बहुत देर में आएगा रिजल्ट, बहुत देर में आएगा। थर्ड ईयर के बच्चों को होगी ज़्यादा समस्या, तो कहाँ समस्या होगी विद प्रूफ के साथ मैं बात करूँगा अभी, तो इसलिए पूरे वीडियो को देखिए, अफवाहों से बचो और पेपर होंगे। लोग अफवाह फैला रहे हैं कि पेपर नहीं होंगे, पेपर बिना आपको पास कर दिया जाएगा, तो ये पूरी तरीके से गलत है। आपके पेपर होंगे और इनको मैं मेरे प्रूफ के साथ में बात कर रहा हूँ, तो इसलिए वो उस प्रूफ को देखिए। और कहाँ मैं पूरी university की साइट पे मैं विजिट करके आपको मैं बताने जा रहा हूँ, उसको देखिए आप। चलिए तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। जैसे यहाँ पे जब मैं सर्च करूँगा तो देखो आर एम एल यू पर मैं सर्च कर रहा हूँ, आप लोग भी सर्च कर लीजिएगा, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ऐसा कुछ अफवाह नहीं है, इसमें विद प्रूफ के साथ मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए, जैसे ये खुल रहा है, तो ये नोटिस बोर्ड जब आप खोलेंगे university का, तो university के नोटिस बोर्ड देखे अभी तो थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप लोग भी देख लीजिएगा। तो, तो ये देखिए, ये नोटिस बोर्ड जब आप खोलेंगे यहाँ पे, तो ये जब आप खोलेंगे तो इसको जब आप डाउनलोड करते हैं इस नोटिस को, मैं डाउनलोड कर रहा हूँ, हो रही है, हाँ अब ये देखिए डाउनलोड हो गई है। अब ये खुल जाए फिर मैं बता रहा हूँ। देखिए तो ये देखिए, अब ये रिटर्न फॉर्म में ही दी गई है। तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया Awadh विश्वविद्यालय ayodhya, और 25 तारीख को इशू की गई थी। तो जो माननीय भारत प्रधानमंत्री भारत सरकार द्वारा वैश्विक महामारी कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के प्रसार की रोकथाम में संपूर्ण भारतवर्ष में 21 दिन, दिन के लॉकडाउन घोषित किया गया है। तो ये तो लॉकडाउन घोषित किया कि इसमें हम लोग भी अपने अपने घरों पर हैं। तो इस संबंध में कॉलेज ने एक सूचना जारी की, 14 अप्रैल 2020 तक बंद रहेगा, यानी समस्त सारी चीज़ें, मतलब पूरी तरीके से कॉलेज बंद कर दिया गया है। और इसमें कहा गया इस अवधि में अपरिहार्य कार्यों के संपादन हेतु विश्वविद्यालय के शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारियों को आवश्यकता अनुसार बुलाया जा सकता है। मतलब अगर कोई इमरजेंसी पड़ी कॉलेज को तो कॉलेज बुला सकता है, अन्यथा किसी भी प्रकार से कोई कर्मचारी अब वहाँ पे नहीं जाएगा। यानी अब रिजल्ट जो कि अभी बीकॉम फर्स्ट ईयर के रिजल्ट की कापियाँ हालांकि चेक हो गई थी, सेकेंड ईयर की लगभग भी चेक हो चुकी थी, थर्ड ईयर भी लगभग कंप्लीट हो चुका था। हो सकता था लोग उम्मीद लगा रहे थे कि अगर मान लीजिए ऑफिशियल वर्क हो रहा होगा तो उसमें रिजल्ट आ सकता था, लेकिन अब कोई उम्मीद नहीं बन रही है कि अब 14 अप्रैल के पहले कोई भी रिजल्ट जारी किया जाएगा। कोई भी रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा क्योंकि 14 अप्रैल तक पूरी तरीके से बंद कर दिया गया। अब 14 अप्रैल के बाद में अब जो कुछ कापियाँ बची होंगी तो वो चेक होंगी, चेक होने के बाद रिजल्ट अपलोड होगा, यानी पूरा एक तरीके से अप्रैल निकल जाएगा हमारा, अप्रैल निकल जाएगा, फिर जाके कहीं रिजल्ट आने की उम्मीद करें। तो अब ये तो रिजल्ट देर में इस क्यों आएगा, क्योंकि पूरी तरीके से कॉलेज बंद हो चुका है। और दूसरी बात, थर्ड ईयर के बच्चों को समस्या कहाँ होगी, तो देखिए आपका ये उम्मीद थी कि हम लोगों का रिजल्ट जल्दी आ जाएगा और हम लोग जो बीएड एंट्रेंस देने जा रहे थे बच्चे उनको आसानी होगी, उनके लिए समस्या नहीं होगी, वो लोग रिजल्ट आ जाएगा, वो अपनी काउंसलिंग करा लेंगे। लेकिन अब रिजल्ट लेट में आएगा। अगर एग्जाम बीएड का by the way 22 अप्रैल को हो जा रहा है तो वहाँ पे उनको समस्या होगी जब उनको काउंसलिंग कराना होगा तो उनके लिए ज़्यादा समस्या हो जाएगी। तो ये दूसरी सूचना थी। और तीसरी मैं बता दूं आपसे कि अभी कुछ लोग उनका फ़ोन आ रहा है कि सर बिना पेपर दिए तो ये पास हो जाएंगे, अगली क्लास में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं, आप प्रमोट नहीं होंगे। ये सिर्फ एट्थ तक के लिए सरकार ने कोई आदेश जारी किया है, ऐसा कुछ नहीं है। ये कोई जो है ये प्राइमरी नहीं है आपका कि आपको प्रमोट कर दिया जाएगा। आप बस एग्ज़ाम होंगे हमेशा। पीजी के एग्ज़ाम आपके लगभग अप्रैल लास्ट में मई में होते थे दो तीन साल पहले जब हम लोग पढ़ रहे होते, लेकिन अब है तो अब जल्दी हो जाया करते थे तो थोड़ा लेट हो जाएगा। तो इसलिए अफवाहों से बचें। अगर आपको सही जानकारी चाहिए तो आप university की साइट, मैं इसीलिए बार बार दिखा दे रहा हूँ, university की साइट को विजिट करें। और अगर आपको कोई समस्या आ रही है तो हम लोगों को कमेंट करके बताएं, हम लोगों से कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारा नंबर आप जाएंगे तो हमारे चैनल पर हमारा नंबर नंबर पड़ा हुआ है, वहाँ से आप बात कर सकते हैं। तो रिजल्ट लेट में क्यों आएगा? क्योंकि पूरी तरीके से कॉलेज बंद कर दिया गया है। इसलिए लोग बार बार फ़ोन ना करें कि चौदह अप्रैल के पहले कोई रिजल्ट आ सकता है या नहीं आएगा, बराबर लोगों का मैसेज आ रहा है। तो ना तो इस समय कोई रिजल्ट आएगा, ना तो कोई कॉपी चेकिंग हो रही है और काउंसलिंग में समस्या आएगी। तीसरी चीज़, अफवाहों से बचें, आपको एग्जाम देना पड़ेगा। जिनके जो भी पेपर बचे हुए हैं, जैसे एमकॉम के भी पेपर हैं और बीएससी के भी कुछ पेपर बचे हुए हैं, तो वो लोग अपनी पेपर की तैयारी करते रहें, उनके पेपर होंगे, सभी लोगों को पेपर देने होंगे। बस यही सूचना देनी थी। धन्यवाद।